बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सब खैर आफ़ियत से होंगे। आज हम इस वीडियो में islamabad police के इंटरव्यू के हवाले से डिस्कशन करेंगे कि इंटरव्यू में कौन से अमूमन सवाल पूछे जाते हैं और मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस क्या रहा, इंटरव्यू के दौरान कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो अमूमन हो जाती हैं तो उनसे अवॉइड करना है और कौन सी ऐसी बातें हैं जिनका इंटरव्यू के दौरान ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। ये आप आ जाते हैं इंटरव्यू के सामने तो पहला जो क्वेश्चन होता है कि अपना तारुफ़ करवाएं, ठीक है। उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है कि अपने आपके वालिदैन क्या करते हैं, कि आप कितने बहन भाई हैं और वो क्या करते हैं। फिर अपने तालीम के बारे में बताएं कि आपने कहाँ से तालीम हासिल की, फेवरेट जो मज़मून है वो कौन सा है, अपने शहर के बारे में बताएं और उसकी क्या चीज़ मशहूर है, ये सवाल भी पूछते हैं। आपका फेवरेट जो दोस्त है वो कौन है और उसमें ऐसी क्या चीज़ है जो आपको पसंद आती है। पुलिस की रैंक तरतीब से बताएं, जैसे कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल, या आप सारी चीज़ें आप खुद से एक्सप्लोर कर सकते हैं। पसंदीदा शख्सियत है वो कौन है, हॉबीज़ क्या हैं, आप क्या काम करते हैं जब आप फ्री होते हैं। उसके बाद कुछ पर्सनल जो आपकी डिज़ायर्स होती हैं उसके बारे में भी पूछा जाता है कि आप पुलिस को क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, हम आपको ही क्यों सिलेक्ट करें। पुलिस में अक्सर आपकी जो पोस्टिंग है वो आपके घर से दूर की जाती है, तो फिर आप कैसे गुजारा करेंगे, वहाँ पे कैसे सर्वाइव करेंगे। ईद और दूसरे त्यौहार पर पुलिस में छुट्टियाँ नहीं मिलती तो उस वक़्त आप क्या करेंगे। ये कुछ अमूमन क्वेश्चन होते हैं और उसके बाद जो सवाल हैं वो करंट अफेयर से पूछे जाते हैं। करंट अफेयर और हिस्ट्री ऑफ islamabad police के हवाले से कि islamabad police कब बनाई गई और उसका पहला आईजी कौन था, islamabad police का मौजूदा आईजी कौन है और उससे पहले आईजी इस्लामाबाद कौन थे। उसके साथ साथ आपको पंजाब का मौजूदा आईजी, सिंध का मौजूदा आईजी, बलूचिस्तान का मौजूदा आईजी, केपीके का बल मौजूदा आईजी, इनका भी आपको मालूम होना लाज़मी है। उसके बाद गवर्नर जितने भी है, सिंध का गवर्नर, पंजाब का गवर्नर, बलूचिस्तान का गवर्नर, गवर्नर, इन सब के आपको नाम आना लाज़मी है, ठीक है। उसके बाद चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन है मौजूदा, पाकिस्तान का सदर कौन है, वज़ीर आज़म कौन है, वज़ीर ख़ारजा कौन है और दूसरे जितने भी प्रोविंस हैं उनके वज़ीर आला मौजूदा कौन हैं। तो ये भी आपको मस्ट आना चाहिए कि वज़ीर आला पंजाब कौन है, वज़ीर आला सिंध कौन है, वज़ीर आला बलूचिस्तान अभी मौजूदा कौन है। तो इसके बारे में भी आपके पास मस्ट नॉलेज होनी चाहिए, ये पूछे जाते हैं। उसके बाद पाकिस्तान का मौजूदा chief of chief justice of Pakistan कौन है, वो आपको पता होना चाहिए। और वज़ीर हम मौसमियात कौन है, वज़ीर ख़ारजा कौन है, वज़ीर तालीम कौन है, तो इसके बारे में भी आपको इल्म होना लाज़मी है। पाकिस्तान में जो अभी एस सी ओ कॉन्फ्रेंस हुई थी वो कब और कहाँ की गई, आ, उसको लीडिंग किसने किया था, तो ये भी आपको इल्म में होना लाज़मी है। सवाल आपके जनरल मैथमेटिक्स से जो बिल्कुल आसान होते हैं, जो आप विद इन फ्यू सेकंड्स में सोचे सोचे ही आप जो हैं वो हल कर सकते हैं, तो वो भी पूछे जाते हैं। Let suppose बारह पेन हैं, उसकी कीमत है अड़तालीस रुपये, तो बताएं कि अठारह पेन की कितनी कीमत होगी। तो वो आप सॉल्व करके उसी वक्त ही जहन में सॉल्व करके फिर आप उसको बता दीजिएगा। या दूसरा एक गाड़ी है वो तीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रही है, तो वो पैंतालीस मिनट में कितना डिस्टेंस कवर करेगी, तो ये भी पूछते हैं। मतलब नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं, आप इजीली उसको वहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद इस्लामियात के जो हैं वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे इस्लाम के बुनियादी अरकान कितने हैं, ठीक है। उसके बाद खुलफ़ाए राशिदीन के नाम बताएं, कुरान मजीद की सबसे छोटी और सबसे बड़ी सूरत कौन सी है, सूरह रहमान किस पारे में है। उसके बाद कुछ आपसे पूछ भी सकते हैं कि आप जैसे दुआई कनूत सुनाएं या चौथा कलमा सुनाएं, तो ये भी अमूमन होते हैं। या वज़ू के कितने फ़राज़ हैं और इसके अलावा गुस्ल के कितने फ़राज़ हैं, या इस नमाज़ में कितनी जो है वो रकात फ़र्ज़ हैं और टोटल कितनी हैं, तो इसके बारे में भी आपको इल्म होना लाज़मी है। तो ये कुछ अहम सवाल थे जो अमूमन 80 टू 90 परसेंट पूछे जाते हैं और आपका इंटरव्यू जो है वो बिल्कुल आसान होता है। उसके अलावा आप जिस चीज़ में भी आपने डिग्री की है, तालीम की है, उससे मुतालिक आपके सवाल पूछे जाते हैं। बाकी अमूमन आपका जो इंटरव्यू है वो तीन से चार मिनट का होता है, इससे ज़्यादा नहीं होता। तो उसमें आपने बस ये कॉन्फिडेंस रहना है। सवाल नहीं आते तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको इंटरव्यूअर क्या करेगा, खा तो नहीं जाएगा या गोली तो नहीं मार देगा कि आपको ये सवाल नहीं आ रहे तो बस आपको मैं ख़त्म कर देता हूँ। तो इज़ी रहें, बिल्कुल कॉन्फिडेंस रहें, कोई बात नहीं। अगर नहीं आता तो बजाय आप तुक्का मारने के आप उनको बता सकते हैं कि ये मुझे नहीं आता, और अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट रखें पूरे इंटरव्यू में और पुरएतमाद रहें। इंशाअल्लाह बाकी कौन सी ऐसी मिस्टेक्स हैं उसके बारे में भी मैं बहुत जल्द वीडियो बनाऊंगा। तो वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट में लाजमी बताइएगा। अगर कोई और क्वेश्चन हो आपका islamabad police के हवाले से तो वो भी कमेंट में कीजिएगा, हम आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे। और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को लाजमी शेयर करें जो अभी इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।